बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम डायमेंशन देखते हैं। स्टूडेंट जब हम डायमेंशन की बात करते हैं ए ज़रब बी क्या पॉसिबल है? तो ए का डायमेंशन है थ्री टू ए का डायमेंशन है थ्री टू थ्री डॉट ज़रब होना चाहिए यहाँ, ज़रब से बचने के लिए टाइम से बच थ्री डॉट टू है और इसका क्या है? Two dot two two dot two. हाँ बिल्कुल, इसका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है और इसका जो जवाब आएगा, जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगा, वो थ्री क्रॉस टू होना चाहिए। अच्छा जी तो आगे calculate A B can you calculate B A Y फिर सवाल ये है ए बी कैलकुलेट हो सकता है? हाँ कैलकुलेट क्या बी ए कैलकुलेट हो सकता है? जब हम बी ए की बात करते हैं तो बी पहले हो जाएगा और ए बाद में। तो बी जब पहले हो जाएगा तो बी का डायमेंशन है टू टू और ए का डायमेंशन है थ्री टू तो ये ये बी का दूसरा और ए का जो पहला है वो बराबर नहीं है, इसकी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल नहीं है। इसी तरह ये सारे क्वेश्चन इसी इसी से रिलेटेड है। अच्छा क्वेश्चन नंबर थ्री तो इररेलेवेंट है एग्जांपल की बात कर रहा है। Question number four find the product ये प्रोडक्ट आपने मालूम करने हैं। Example number question number seven भी इररेलेवेंट है। Question number six expand the following summation expression तो summation expression student let suppose मैं इस ए को करने की कोशिश करता हूँ यहाँ। इसका मतलब है एक्स आई यानी सबस्क्रिप्ट आई बदल रहा है दो से पाँच तक तो एक्स आई की जगह दो जमा एक्स तीन सबस्क्रिप्ट तीन जमा एक्स सबस्क्रिप्ट चार जमा एक्स सबस्क्रिप्ट फाइव। इसी तरह स्टूडेंट आगे, अगर हम बी को करते हैं तो बी का मतलब है जो सबस्क्रिप्ट है वो अगर मुझे नज़र सही आ रहा है पाँच से आठ तक जा रहा है और ए के साथ भी सबस्क्रिप्ट है एक्स के साथ भी तो ए और एक्स दोनों पाँच और आठ तक जाएँगे। ए पाँच एक्स पाँच जमा ए छः एक्स छः जमा ए सत एक्स सत जमा ए आठ एक्स आठ जमा ये सबस्क्रिप्ट आगे जा रहा है। अच्छा इसके बाद जी तो स्टूडेंट ये आई थिंक इसमें कोई मसला नहीं होना चाहिए। मंडे के दिन जब हम मिलेंगे तो जो भी क्वेश्चन आपके होंगे आपने वो सर्कल करने आपने इन सब पे प्रैक्टिस करनी है। जो क्वेश्चन भी ना हो रहा rewrite the following in summation notation इन्हें हमने सबमिशन नोटेशन में लिखना है। इन्हें हम सबमिशन नोटेशन में किस तरह लिखेंगे? इन्हें चलो स्टूडेंट इसी के साथ हमारी क्लास ख़त्म। इसे पूरा करने की कोशिश करते हैं, दस मिनट है। अच्छा rewrite the following in summation notation अगर हमने इसे सबमिट सबमिशन नोटेशन में लिखना है तो सबसे पहले हमने पहचानना है कि वेरिएबल किस पैटर्न के साथ आगे बढ़ रहे हैं। X one into bracket x one मनफी वन जमा two x two into bracket x two minus one. मैं वर्ड की फ़ाइल खोल लेता हूँ। Mathematical Economics वन।
अच्छा student control N let suppose <clears throat> ये क्वेश्चन है। एक्स वन ज़रबे ब्रैकेट एक्स वन मनफी वन फिर ब्रैकेट वाला आगे जा रहा है एक्स टू पे जा रहा है। और इधर भी अगर मैं आई लगा दूँ तो आई का मतलब है वन आई का मतलब है टू अच्छा तो इसको ये इस तरह जा रहा है। मैंने ये पैटर्न ढूंढना है। ये जा रहा है लेट सपोज़ अगर मैं अपने सबमिशन सबमिशन का साइन मैं नहीं लगाऊँगा, उसको मैं U submission S U sub submission let suppose ये वो सिंबल है सबमिशन नीचे मेरा जो वेरिएबल है उसे मैंने नाम दे दिया आई आई कहाँ से जा रहा है? I one से जा रहा है अप टू कहाँ तक जा रहा है? ये जा रहा है थ्री तक जा रहा है। वन से नीचे I is equal to one ऊपर कहाँ तक जा रहा है? थ्री तक जा रहा है। तो ऊपर मैं लिखूँगा उसके थ्री जिस तरह ये सबमिशन नोटेशन है। ये मैंने क्या लिखा? I is equal to one और ऊपर क्या लिखा? ऊपर थ्री लिखा। ये वन से थ्री तक जा रहा है। अभी इसका पैटर्न क्या बनेगा? इसका पैटर्न मैं बनाने लगा हूँ ये आई, ये वो आंसर है। आई आई के बाद एक्स एक्स के साथ भी आई, और फिर क्या है? ज़रबे एक्स के साथ आई और माइनस वन। तो ये पैटर्न है। यानी ये वाला हमारा आई, जो जो आई है उसमें आपके एक से लेके तीन तक ये जाएँगे। तो पहला क्या होना चाहिए? एक एक एक। तो क्या होगा? कोफिशिएंट अगर एक होगा उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। X one into x one minus one जमा। सबमिशन का मतलब है जमा। कोफिशिएंट टू हो गया। Two x two into x two minus one x two minus one हाँ और तो यही तरीकाकार है स्टूडेंट इसे। अगर कभी हमें जो सम अप दिया होगा कि ये इस पैटर्न से आगे चल रहा है, इसको सबमिशन फॉर्म में लिखना है, कभी सबमिशन दिया होगा, कहा जाएगा इसको एक्सप्रेशन फॉर्म में लिखना है तो ये चैप्टर जो है, ये एक्सरसाइज जो है, इससे रिलेटेड है। मल्टीप्लिकेशन ऑफ़ वेक्टर हाँ ये वो आगे इनर प्रोडक्ट की जो मैं बात कर रहा था। इनर प्रोडक्ट आपको क्या कह रहा था? इनर प्रोडक्ट आपको कह रहा था, अगर आपके जो दो मैट्रिक्स हैं, अगर ये दोनों रो हो या दोनों कॉलम हो या एक रो हो और एक कॉलम हो, ये तीन कंडीशन तो फिर आपने डायरेक्ट ज़रब देना है। ये नहीं देखना है कि रो पहले रो और ये कॉलम नहीं। तो यहाँ जी वो रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होती। एक कॉलम है और एक रो है, इसको हमने प्रॉपर ज़रब देना है और इससे जो जवाब आएगा वो वो क्या आएगा? इससे जो जवाब आएगा वो लेट सपोज़ इसका डायमेंशन क्या है? टू वन इसका डायमेंशन है वन थ्री तो हाँ मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। अच्छा ये वो कंडीशन है जो इनर प्रोडक्ट की पूरी करती है। दोबारा इनर प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट क्या है? या दोनों जो वेक्टर है ये रो होने चाहिए या दोनों कॉलम होने चाहिए या पहला रो और दूसरा कॉलम। तो यहाँ पहला जो है ये रो है, एक्स एक्सिस की रो है और ये कॉलम है, तो इसको मैं डायरेक्ट ज़रब दूंगा। तीन ज़रबे नौ, नौ तीन सत्ताईस जमा चार ज़रबे सात, सात चार अट्ठाईस, उससे जो जवाब आएगा वो वन क्रॉस वन आएगा। इसका डायमेंशन क्या है, एक रो एक कॉलम। तो ये है इनर प्रोडक्ट की कहानी जो यहाँ हमें एग्जाम्पल में पूरी हो गई है। दोबारा इनर प्रोडक्ट क्या कहता है, जब भी अगर आप ज़रब देना चाहते हो और आपके पास दो रो हो या दो कॉलम हो या पहली रो और दूसरा कॉलम हो, तो उसका ज़रब आप डायरेक्ट दोगे। जो पहला वाला है इसका पहले मेंबर को उसके पहले मेंबर के साथ, दूसरे मेंबर को दूसरे मेंबर के साथ, और दरमियान में जमा लगेगा। इससे जो जवाब आएगा वो वन क्रॉस वन होगा और उसको स्केलर भी बोलते हैं। अच्छा, फिर अगला geometric interpretation of vector operation. हम जब वेक्टर को कितना टाइम रहता है, अच्छा <clears throat> हम जब वेक्टर को ज्योमेट्रिक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से जब हम वेक्टर को शो करते हैं, vector means direction, scalar means no direction. तो वेक्टर का मतलब है कोई कोई मीनिंगफुल चीज़ और स्केलर का मतलब है बगैर मीनिंग, कोई मतलब नहीं है, डायरेक्शन। अच्छा, तो जब हम वेक्टर की बात करते हैं, चाहे रो हो हमारे पास चाहे कॉलम हो, उसका जो पहला मेंबर होता है वो हम एक्स एक्सिस पे जाहिर करते हैं और जो दूसरा मेंबर होता है वो वाई एक्सिस पे। ये ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन कर, चाहे रो, यहाँ ये कॉलम है, सिमिलरली अभी ये रो है तो पहला जो होगा वो एक्स एक्सिस पे, दूसरा वाई एक्सिस पे, तो ये हम जाहिर करते हैं। लेट सपोज हमारे पास क्या है, यू तीन दो है और ये कॉलम है, जबकि यू डैश तीन दो है और वो रो है, इन दोनों की रिप्रेजेंटेशन सेम होगी। किस तरह होगी, ये तीन दो, तो मैं पहला जो तीन है वो उसे एक्स एक्सिस पे ड्रा करूंगा और जो दूसरा दो है उसे वाई एक्सिस, ये जहां मिलेंगे वहां तक मैं ये ओरिजिन से वहां तक लाइन खींच लूंगा। ये मेरी रिप्रेजेंटेशन है या उस कॉलम की या रो की, दोनों सूरतों में, दोनों सूरतों में। तो ये तरीकाकार है मैट्रिक्स का। फिर अगर वे, वेक्टर फॉर्म स्पेशल, फिर अगर इन्हें जमा मनफी करते हैं तो वो भी बड़ा आसान है। <clears throat> लेट सपोज हमें ये दो दिए गए हैं, एक है एक चार और दूसरा है तीन दो। इस पे हम बात करेंगे क्लास में, उसी के साथ हमारी क्लास ख़त्म।